टॉप थ्री बेस्ट कैमरा स्मार्टफून अडर 9,000 तो भाई अगर आपका बज़ेट 9,000 है 9,000 के बज़ेट रेंज में आप एक स्मार्टफून ले रहे हो अगर आपने सेलफी अच्छी लेनिया, फोटो अच्छी लेनिया, रील्स बनानिया, टिक टॉक बनानिया, ये वीडियो स्पैश ही आपके लिए, मैं आज आपको टॉप 3 नहीं, टॉप 4 बताऊंगा, जो भी आप लेना चाहते हो, आप ले सकते हो, बात करते हैं, सीधा नमबर 4 की बात करूँ, नमबर 4 पर मैंने रखा है, सामसेंग गलेक्सी M02S को गरे स्मार्टफोन की बात करूँ, सबसे पहले भी मैं आपको ये चीज़ बता देना चाहता हूँ, कि ये 3 कलर्स में देखने को मिलता है, सामसेंग का फोन है, ट्रस्टीड ब्रेंड तॉप ब मिल जाता है, इसमें आपको HD plus display देखने को मिल जाता है, जो की infinity V cut display ठीक है, आपको snapdragon की और से प्रसेसर देखने को मिल जाता है, जो की foreign nanometer technology के साथ based है, operating system की बात को आपको Android 5 version 10 देखने को मिल जाता है, triple camera मिल जाता है, प्लस आपको 5 megapixel देखने को मिल जाता है, तो इसमें आपको 5000 image की battery देखने को मिल जाता है, तो यार Samsung के phones की खास से ही आपको ये देखने को मिल जाता है, मैं आपको बता देना चाता हूँ कि इसका grey color इसको ज्यादा suit करता है, and मैं आपको ये भी चीज़ बता देना चाता हूँ कि plastic frame में देखने को मिल जाता है, लेकिन इसकी build quality बहुत ही जाता सही है, अगर आपके हाथ से phone गिर भी जाता है, कहीं पर भी गिर जाता है, तो कोई भी problem नहीं आने वाली टूटने वाला खाब नहीं होने वाला, आप normally easily use कर सकते हो, अगर आपने long temperature भी यूज़ करना है, आप कर सकते हो, and अगर आपका budget 9000 है, आपके budget range में पूरा fit हो रहा है, प्लस मैंने, जो link है, वो bind link, description box में दिया हुआ है, अगर आपने चाओर करना है, specification खुद देखना चाहते हो, तो देख सकते हो, अभी बात करें, main specification की थोड़ा से deeply में आपको बता देता हूँ, यह display की बात करूँ, इसमें आपको 6.5 inch की PLS IPS display देखने को मिल जाते है, जो की Samsung की और से खुद की ही अपनी देखने को मिलते है, प्रसेसर की बात करूँ, आपको Snapdragon 450 देखने को मिल जाता है, जो की 40 nanometer technology के साथ, बैटरी की बात करूँ, आपको 5000 mh की बैटरी देखने को मिल जाते है, पंद्रा वोड का फार चाजर देखने को मिल जात आपके 3GB RAM जो है, वो आपको 8999 के budget range में देखने को मिल जाएगा, तो भई, main specification में आपको बता दिये, Samsung Galaxy M02s की, अगर आपने smartphone क्या हो जाना है, आप जा सकते हो, लेकिन जो मैं आगे phone बताऊंगा, वो और भी सही होने वाले, लेकिन अगर आपको एक non-channel smartphone चाहिए, आपके पहले मैं आपको ये चीज़ बताने जाता हूँ, कि ये smartphone भी आपको दो वेरिड में देखने को मिलेगा, जो 3GB RAM वेरिड है, वो आपको 9000 के budget range में देखने को मिल जाता है, phone दो गल्स में आता है, दोनों गल्स को बहुत ही ज़्यादा सूट करते है, and इसकी look, design, build, quality तो आपको HD plus display मिल जाते है, आपको dual camera देखने को मिल जाता है, लेकिन आपको 4K option इसमें नहीं देखने को मिलता, आप 4K में शूट नहीं कर पाऊगे, आपको 6000 mAh की battery देखने को मिल जाते है, 6000 mAh की battery मतलब आपको दो दिन तो normally निकल जाएंगे, जैसे भी आपने यूज करना है जितना भी आपने heavy work करना है, जब कोई भी काम करना जाते हो, आप easily normally कर सकते हो, प्लस ये smartphone reverse charging support करता है, जो कि इस smartphone का एक plus point आ जाता है, जो कि आपके लिए ही helpful होने वाला, अगर आपकी दूसरे phone की battery खतम जल्दी हो जाती है, ठीक है, तो अभी बात कर लेते है, इसके main specification की, तो display की बातों को 6.5 inch की IPS LCD देखने को मिल जाता है, प्लस रिवर्स charging support करता है, camera की बातों को dual camera मिल जाता है, लेकिन आपको 4K option नहीं मिलता, selfie की बात करूँ, आपको 8 में आपके साथ selfie मिल जाते है, storage की बात करूँ, आपको 3GB वेर्ड जो है, आपको 9000 के budget में देखने को मिल जाता है, price की बात को 9000 के budget में Realme Narzo 30 ये देखने को मिल जाएगा, तो भई main specification तो मैंने आपको बता दियो, Realme Narzo 30 एक है, अगर आप इस smartphone के जाना चाहते हो, आप जा सकते हो, आपको long battery life मिल जाते है, पर सही मिल जाता है, and design look wise देखा जाए, phone बहुत ही ज्यादा अपर है, buying link में in description box में दिया हुआ, अगर आप खुद check out करना जाते हो, specification पढ़ना जाते हो, phone को check out करना जाते हो, तो भी आप check out कर सकते हो, आगे बात कर लेते है, number two, number two की, number two की बात करूं, number two पे यार मैंने फिर से रखा है, realme की और से smartphone, मैं बात कर रहा हूँ, realme narzo 20A की, अगर इस smartphone की बात करूं, ये smartphone आपको दो colors में देखने को मिलता है, silver color में, and आपको देखने को मिलेगा, blue color में, दोनों color इसको बहुत ही ज्यादा सू प्लस अगर आप camera की according जो है, वो smartphone देख रहे हैं, अगर आपको बचले 9000 है, ये smartphone भी आपके लिए perfect deal हो सकता है, because आपको triple camera मिल जाता है, plus आपको 4K video recording option भी देखने को मिल जाता, आपको HD plus display मिलेगी, जो की gorilla glass 3 की production के साथ आती है, 5000 ms की battery मिल जाती है, reverse charging भी sport करता है, और प display की बात हो, आपको 6.5 inch की HD plus display मिल जाता है, प्रसेसर मैं आपको पहले बता दिया की 11 nanometer technology के साथ, बेस जा, snapdragon की आप सेयाता, snapdragon का जो प्रसेसर होता है, सच में तगड़े होता है, आप gaming कर सकते हो, normally easily कर सकते हो, storage की बात कुरूँ है, आपको 4GB RAM and 3GB RAM के साथ देखने को मिल रफी मिल जाती है, अप price की बात करूँ, ये smartphone आपको 8,000 से लेके 9,000 के budget range में देखने को मिल जाता है, 9,000 से थोड़ा सा अपर इसका budget शायद जा सकता है, link मैंने बायो में दिया हो, भी अगर आपने चाओड कर सकते हो, देखना चाहते हो, लेना चाहते हो, जैसे भी करना आप कर सकते हो, तो बई, main specification तो मैंने आपको बता दिया, Realme Narzo 20 AK, ये smartphone भी सच में बहुत ही ज़्यादा सही है, इसका design हो गया, प्लस इसके जो specification है, 9,000 के budget range में आपको 4 के video option मिल जाना, fingerprint मिल जाना, face unlock मिल जाना, long battery life मिल जाना, वो जी सच में matter करती है, इस चीज़ को आप लिए बहुत ही ज़्यादा सही चीज होने बाली है, आप जा सकते हो, इस smartphone की और अभी आँगी बात करते है, number one की, number one की बात को, number one पर यार मैंने रखा, Redmi 9 Prime को, तो सबसे पहले बई, मैं आपको इतनी चीज़ बता देना चाता हूँ, कि इसका budget range है, वो 9,000 के थोड़ा सा पर चलेगा, अगर आप extra pay कर सकते हो, 500 जो है अगर आप extra pay कर सकते हो, आप चल जाना इस smartphone के आपको specification बहुत ही ज्यादा तग्रे मिल जाते है, मैं आपको specification बता देता हूँ, थोड़ा सा deeply बात कर लेते हैं, तो अगर मैं phone की बात कुरूँ, सबसे पहले है ये चार colors में मैं आपको कहना जाता हूँ, आप 64GB स्टोरे की और चल जाना, विकाज आपको microSD card slot देखने को मिल जाता है, अगर आपको like story की ज्यादा जूरुत बढ़ती है, तो आप microSD card यूज कर सकते हो, यार, media tech, helio G80 देखने को मिल जाता है, जो कि 12 nanometer technology के साथ बेस्ट है, और वीडियो शूटर नहीं कर सकते है, जो कि तोड़ा सा जच में एक मानस मट आ जाता है, लोंग मेंटरी लाइफर प्लस आपको फून जो है, वो प्लास्टिक फ्रेम में देखती हो मिलेगा, तो अगर आपने यूज करना है, आपको case डाल करी, इसको यूज करना पड़ेगा नहीं तो सक्राइच आने के डर रहते हैं, और कोई भी रीजन नहीं है, तो भई, main specification मैंने आपको बता जिए, Redmi 9 Prime के, अभी एक चीज में आपको clear कर देता हूं, तो भई, अगर आपका बड़, 9000 से थोड़ा सा एक्ट्राइज जल जाता है, 500 अगर आप एक्ट्रापे कर सक सकते हो, आपके लिए perfect deal हो जागा Redmi 9 Prime, अगर आप ज़्यादा पे नहीं कर सकते है, अगर आपका budget 9000 से थोड़ा सा कम है, आपके लिए perfect deal हो जागा Realme Narzo 28, ये दोनों फोन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा सही है, अगर आपको non-channel smartphone चाहिए, Samsung Galaxy M02S, वो आपके लिए perfect deal ह हो जाएगा, आप इन तिनों smartphone में से कोई भी लेना जाते हो, आप ले सकते हो, अगर मेरा budget 9000 होता, तो भई मैं जाते हो, Realme Narzo 28, और विकाज उसका design, उसके look, उसके specification and 4K video recording option मिल जाना, वो सच में एक चीज़े matter करती है, बहुत ही ज़्यादा matter करती है, तो आप देख लेना मैंने सभी के description box में दिए हो, मैं आपको चारूर करने को मिल जाएंगे, अगर आप कोई भी देखना जाते हो, लेना जाते हो, specification पढ़ना जाते हो, जैसे भी करना जाते हो, भी आप कर सकते हो, तो यार, अभी मेरी वीडियो यही पर हो जाती है, खतम, अगर आपको मेरी व झाल